हेलो तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं लेसन फोर। ये हमारी स्प्रिंग वर्कबुक इंग्लिश की क्लास फोर की है, उसका लेसन फोर और ये लेसन फोर है here and there. इसको देखते हैं हम लोग बच्चों। हियर मतलब होता है यहाँ, हियर मतलब होता है यहाँ और देयर मतलब होता है वहाँ। अगर कोई चीज़ हमारे पास में रखी होती है, हमारे करीब होती है कोई चीज़, तो उसको हम लोग हियर से डिनोट करते हैं कि वो चीज़ यहाँ है। और अगर कोई चीज़ हमसे बहुत दूर रखी हुई है और वो हमसे हमारे करीब नहीं है तो उसको हम लोग देयर से डिनोट करते हैं, मतलब वहाँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Fill in the blanks with correct word. यहाँ पे देखिए दो वर्ड्स हमको दिए हुए हैं, here and there, मतलब हमको यहाँ और वहाँ से भरना है। ठीक है बच्चों, तो ये बुक देखिए यहाँ पे हमारे ब्लैंक के पास में है, तो इसमें हमको यहाँ पे हियर भरना है। The book is here, मतलब ये जो किताब है ये यहाँ रखी है, पास में है। और नीचे देखिए the girl is, यहाँ पे हम उंगली के निशान से दूर बता रहे हैं कि वो गर्ल है। The girl is मतलब उंगली का निशान दिखाने का मतलब होता है कि वहाँ दूर है वो, इसलिए तो यहाँ पे हम क्या भरेंगे, कोई चीज़ हमसे दूर होती है तो उसको हम भरते हैं there. The girl is there, दूर है वो। नेक्स्ट देखिए the rhinoceros is, ये राइनोसोर कहाँ है हमारे, राइनोसोर ये हमारे पास में है, तो हम यहाँ लिखेंगे राइनोसोर is here, यहाँ पर है। The motorcycle is, यहाँ अगेन हम उंगली दिखा, फिंगर दिखा रहे हैं, अपना हाथ दिखा के बता रहे हैं कि वहां पर है बाइक, तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, यहाँ पे यूज करेंगे हम there, the bike is there. Next देखिए the chair is, chair कुर्सी, कुर्सी कहाँ है, कुर्सी हमारे पास में ही रखी है, तो हम इसको कहेंगे the chair is here, chair यहाँ है। और again the school bag, school bag हमारा स्कूल का बैग जो है वो कहाँ है, हम उसको हाथ से बता रहे हैं कि वो वहाँ रखा है, तो ये क्या होगा यहाँ पे, the school bag is there. तो इसके लिए हम यूज करेंगे वर्ड there, there मतलब वहाँ। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे एक टेबल दी हुई है हमको, यहाँ पे हमको this, that, these, those, अगर कोई एक चीज है तो उसके लिए हम दिस और दैट, मतलब वो चीज हमारे पास रखी है अगर कोई चीज तो दिस, और अगर वो चीज एक कोई चीज, जैसे मान लीजिए हमारे पास एक बुक है वो हमारे पास रखी है, तो उसके लिए हम यूज करेंगे वर्ड this.
अगर मान लीजिए हमारे पास एक बुक है, वो हमसे दूर रखी है तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ करेंगे दैट ठीक? अगर हमारे पास कई सारी पेंसिल्स हैं मतलब हमारे पास दो पेंसिल्स हैं, हमारे पास तीन पेंसिल्स हैं और वो हमारे पास रखी हैं तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे वर्ड these. और अगर हमारे पास दो या तीन पेंसिल्स हैं और या हमारे पास टिफिन्स हैं या हमारे पास बैग्स हैं या हमारे पास बुक्स हैं, कुछ भी है और वो हमसे दूर रखी है तो वहाँ उसके लिए हम यूज़ करेंगे दोज. ठीक है? तो पास के लिए हम यूज़ करते हैं दिस और दूर के लिए यूज़ करते हैं दैट. पास के लिए यूज़ करते हैं दीज और दूर के लिए यूज़ करते हैं दोज. ठीक? ये ये एक वचन है मतलब कोई एक वस्तु के लिए और ये दो या दो से अधिक वस्तु के लिए। ये एक वस्तु के लिए और ये दो या दो से अधिक वस्तुओं के लिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे टेबल दी हुई है, यहाँ पे this that these those लिखा है और यहाँ book, bat, bottle, bag, frocks, pencil, tiffins, is, are. कोई वस्तु अगर ज़्यादा है, एक एक से ज़्यादा है, दो या दो से अधिक है तो उसके लिए हम आर यूज़ करते हैं। अगर कोई वस्तु सिंगल एक है, जैसे बुक, बॉटल, बैग, ये सिर्फ एक ही एक है तो उसके साथ हम इज़ लगाएँगे। कोई चीज़ पास में रखी है तो हियर और कोई चीज़ दूर रखी है तो देयर. ठीक है बच्चों, जैसा कि हमने कहा कि दिस और दैट जो है वो एक और एक चीज़ के लिए यूज़ होती है, दिस होता है पास के लिए। इसका मतलब जहाँ पे दिस लगेगा वहाँ हमको हियर का यूज़ करना है, जहाँ पे दैट लगेगा वहाँ पे हमको देयर का यूज़ करना है। इसी तरह से जहाँ पे दीज लगा है, दीज मतलब कि बहुत सारी चीज़ें हैं, वहाँ पे हमें हियर का यूज़ करना है क्योंकि दीज का मतलब होता है वो चीज़ें हमारे पास में है। दोज मतलब कि वो कोई भी चीज़ है जो एक से ज़्यादा है, दो या दो से अधिक चीज़ें हैं तो वो हमसे दूर रखी हैं तो यहाँ पे हम देयर का यूज़ करेंगे। तो इसी तरह से अब हम नीचे सेंटेंसेस बनाते हैं, इस टेबल को देखते हुए फिल करते हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। पहला एग्जाम्पल देखिए, इसमें दिया हुआ है this book is here, this book is here, मतलब ये बुक, ये बुक is here, यहाँ रखी है, this book is here. इसी तरह से हमें और भी सेंटेंस बनाने हैं तो स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस बन सकता है जैसे कि this bottle is here, ये बॉटल यहाँ है, या हम ये भी कह सकते हैं that bag is there. हमने आपको बताया था दिस जो होता है ये पास के लिए यूज होता है और दैट जो होता है वो दूर के लिए यूज होता है, इसलिए अगर हम दैट लगाएँगे तो यहाँ पे हमको देयर का यूज करना है, तो that bag is there. इसी तरह से हम ये भी लिख सकते हैं that book is there. अगर हमने दैट का यूज़ किया है तो वहाँ पे हम देयर का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट हम अब प्लूरल वर्ड्स को कुछ देख लेते हैं, जैसे these frocks are, यहाँ पे हम आर का यूज़ करेंगे क्योंकि प्लूरल है, बहुत सारी फ्रॉक हैं तो इसलिए हम आर का यूज़ करेंगे। कोई सिंगल चीज़ होती है तो हम इसका यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे हम आर का यूज़ करेंगे। These frocks, these जो होता है वो पास के लिए यूज़ होता है, इसलिए हम यहाँ पे Here लिखेंगे। These frocks are here. Next देखते हैं, these pencils are here. यहाँ पे हमने दीज लगाया है, यहाँ पे Here लगाया है। यहाँ पे बहुत सारी पेंसिल्स हैं इसलिए हमने आर लगाया है। तो ये नियमों को आपको याद रखना है बच्चों। अगर हम दीज लगा रहे हैं तो हमें Here लगाना है। अब हम कुछ एग्जाम्पल those के भी देख लेते हैं। Those frocks are, अब यहाँ पे हमने चूंकि दोज लगाया हुआ है तो यहाँ पे हम देयर लगाएंगे। There, those pencils are there, वो पेंसिल्स वहां रखी हैं। Those tiffins are there, वो सारे टिफिन वहां रखे हैं। और एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं हम लोग दीज का फिर से। These tiffins are, अब चूंकि हमने यहाँ पे दीज लगाया है तो यहाँ पे हम Here लिखेंगे। यहाँ पे हमने दोज लिखा था, those tiffins are there, those के साथ देयर का यूज, these के साथ Here का यूज। तो ये हमारे सेंटेंसेस थे जो हमने बनाए। इसी तरह से हम और भी सेंटेंसेस का यूज कर बनाते हैं those, these, here, there का यूज करते हुए। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Look at the pictures and make sentences by using here and there. One has been done for you. यहाँ पे पिक्चर्स हमको देखनी है और हमें सेंटेंस बनाने हैं और कौन सा वर्ड यूज करके, Here और देयर का वर्ड यूज करके। एग्जाम्पल दिया हुआ है, इसको देख लेते हैं। पहला है पेन। पेन देखिए पास में रखी हुई है तो यहाँ लिखा हमने दिस, ये पेन है ना, this pen is here. Here है, इसके साथ हम दिस लगाएंगे, ठीक है। अगर कोई चीज दूर रखी है तो उसके साथ हम दैट लगाते हैं। ये देखिए यहाँ पे दैट लगा हुआ है तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, that That box is there. यहाँ बीच में उंगली का हाथ का निशान बना जो इशारा करके बता रहा है कि वो वहाँ पे बैग बॉक्स रखा हुआ है। तो दूर इशारा कर रहा है, इसका मतलब हमको दैट लगाना है। That box is there. तो ये याद रखना है हमको, दैट के साथ देयर आता है और दिस के साथ Here आता है। ठीक है, इस नियम को आप हमेशा याद रखिएगा तो आपके ये सवाल कभी भी गलत नहीं होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। बॉटल है, बॉटल देखिए पास में रखी हुई है, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? This bottle, this bottle is, क्या लिखेंगे यहाँ पे? Here, यहाँ है। This bottle is here. अब हम देखेंगे कि यहाँ पे हाथ का निशान बना हुआ है जो बता रहा है कि ये अम्ब्रेला छाता वहाँ है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? कोई चीज अगर दूर है तो उसके लिए हम क्या लिखते हैं? दिस लिखेंगे कि दैट लिखेंगे बच्चों? बहुत सही, हम यहाँ लिखेंगे that umbrella is there. हम बताएँगे कि वो अम्ब्रेला वहाँ है। That umbrella is there. अब देखिए यहाँ फुटबॉल जो है वो पास में है, तो हम यहाँ लिखेंगे this football is, क्या लिखेंगे यहाँ पे? Here. This के साथ here. This football is here. ये फुटबॉल यहाँ है। और ये क्या है? हॉकी स्टिक है। ये हॉकी स्टिक कहाँ रखी है? दूर रखी है। देखिए हाथ के निशान से बता रहे हैं कि दूर रखी है। तो हम ये लिखेंगे यहाँ पे that hockey stick is there. ये हॉकी स्टिक वहाँ है, देयर वहाँ रखी है। इसी तरह यहाँ देखेंगे ये गुड़िया, गुड़िया कहाँ है? पास में ही है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे? This doll is, क्या लिखेंगे यहाँ पे? Here, यहाँ है। This doll is here, ये डॉल यहाँ है। अब यहाँ देखिए ये जो पतंग है, पतंग को हम काइट बोलते हैं, वो हमको हाथ के निशान से बता रहे हैं कि वो बहुत दूर है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे बच्चों? यहाँ हम लिखेंगे that kite is there. ये काइट वहाँ है। वो काइट कहाँ है? वहाँ है। तो इसलिए इस तरह से हम यूज करते हैं। हमको इतना याद रखना है बच्चों कि दिस के साथ Here आएगा और दैट के साथ में क्या आएगा? देयर आएगा। ये जो नियम है बच्चों, इसको हमें याद रखना है क्या क्या चीजें।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Write true or false on the basis of the lesson here and there. हमने ये चैप्टर जो पढ़ा था फोर हियर और देयर, यहाँ और वहाँ, उस कुछ चैप्टर को पढ़ने के बाद हमें ट्रू और फॉल्स बताना है इनको कि ये जो सेंटेंसेस लिखे हैं ये सही है गलत है। ट्रू मतलब होता है सही, फॉल्स मतलब होता है गलत। तो चलिए जल्दी से इसको स्टार्ट करते हैं। Mala came to Neeta's home. Mala Neeta के घर आई थी। क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, तो हम इसको टिक कर देंगे। The story book was on the table. Story book जो कहानी की किताब थी, क्या वो टेबल पर पड़ी हुई थी? वॉज ऑन द टेबल, वो टेबल पर पड़ी थी? नहीं, ये गलत है। टेबल, वो स्टोरी बुक कहाँ मिली थी? वो अलमीरा में मिली थी। अलमीरा में, अलमीरा मतलब अलमारी में मिली थी स्टोरी बुक हमको। Mala helps Neeta to keep things at their proper places. Mala जब नीता के घर आई, उसने देखा सामान बहुत फैला हुआ है, तो माला ने नीता की हेल्प की थी सारी चीजों को अपने स्थान पे रखने की। तो ये सही है, बिल्कुल माला ने नीता की हेल्प की थी। नेक्स्ट देखते हैं, Neeta finds the blue bag on the bed. Neeta को अपना ब्लू बैग जो था, नीले रंग का बैग था, वो कहाँ मिला था? बेड के ऊपर। क्या ये सेंटेंस सही है? नहीं, ये सेंटेंस गलत है, फॉल्स है। उसको अपना बैग कहाँ मिला था? टेबल के ऊपर मिला था। वो उसकी जो टेबल थी, उसकी जो मेज थी, उस मेज के ऊपर रखा हुआ था। नेक्स्ट देखिए, the blue frock was in the cupboard. Blue frock, जो नीता की नीली फ्रॉक थी वो कबर्ड के अंदर थी, मतलब अलमारी के अंदर रखी हुई थी। क्या ये सही है? हाँ, ये बिल्कुल सही है। तो इस तरह से हमको कहानी हमने पढ़ने के बाद और ये ट्रू फॉल्स हमने लगा लिए हैं। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। According to the lesson here and there, fill in the blanks with the appropriate words to complete the following sentences. ये सेंटेंसेस दिए हुए हैं, खाली स्थान छूटा हुआ है, हमको इसको भरना है। चैप्टर हम पढ़ चुके हैं। You should keep the things at their dash places. हमें अपनी चीजों को प्लेस, सही प्लेसेस पे रखना चाहिए। कहाँ रखना चाहिए? प्रॉपर प्लेसेस, प्रॉपर सही प्लेसेस। कोई चीज भी हम उठाते हैं उसको अपनी सही जगह पे रखना चाहिए, नहीं रखेंगे तो वो चीज हमें नहीं मिलेगी। The colour of Neeta's bag was, Neeta के बैग का क्या रंग था? नीता के बैग का क्या रंग था? अभी हम लोगों ने पढ़ा ना, नीता का बैग का रंग था blue. Blue. Mother asked Neeta about her, जो उसकी माँ थी नीता की, उसने नीता के कौन से शूज़ के बारे में बात की थी, कौन से कलर के शूज़ थे वो? वो शूज़ थे ब्लैक कलर के। ब्लैक मीन्स काले रंग के शूज़ थे। You should keep dash things on the table. हमें अपनी जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं उसको टेबल पे रखना चाहिए। तो ज़रूरी चीज़ें का मतलब important things. We should keep our important things. जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो अपनी टेबल पे रखना चाहिए ताकि जैसे ही हमें ज़रूरत पड़े उसकी वो चीज़ हमको तुरंत मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं six, answer the following using here and there in the given space. यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स भरना है हमको, उसमें Here भरना है या देयर से भरना है, जो सही है उसको भरना है। जो चीज़ देखिए यहाँ पे एक चीज़ दूर बनी है और ये पास बनी है, जो दूर बनी है उसके लिए हम कौन सा वर्ड यूज करते हैं, देयर, और जो चीज़ पास बनी उसके लिए हम कौन सा वर्ड यूज करते हैं, Here. तो स्टार्ट करते हैं। Where is the fan, fan कहाँ है, तो हम क्या भरेंगे यहाँ पे, हम यहाँ भरेंगे देयर। दूर है ना फैन, तो हम देयर भरेंगे। Where is the bag, bag कहाँ है, बैग पास में है, तो हम लिखेंगे here. Where is the bat, next question है बैट, बैट कहाँ है, देखिए बैट दूर बना हुआ है तो यहाँ पे हम लिखेंगे there, there is the bat. और where is the car, car कहाँ है, कार पास में बनी है तो हम यहाँ लिखेंगे here, here is the car. तो अब हमको समझ में आ चुका है here, there, this, that, those, these, those, ये सारे वर्ड्स हम कहाँ यूज करते हैं, पास के लिए कौन कौन से वर्ड्स यूज करते हैं और दूर के लिए कौन कौन से वर्ड्स यूज करते हैं।